हलो दोस्तों तो जैसे कि आप देख रहे हैं कि मेरे पीछे है पुराना किला और यह मेरे हाथ में है टिकेट 25 रुपेगी तो यहां से मैं एंटर करते हैं आप चलते हैं पुराना किला में तो आएए तमासा देखते हैं यह पुराना किला में गेट यह हम पुच्छे किले के अंदर यह किले का लेप्ट साइड वाला इस्सा पूरा इस तरफ और यह राइट साइड वाला इधर और यह हमारी राइट साइड यहां पर यह म्यूजियम भी है पांच बज चुके हैं तो यहां पे बज़े बंद हो जाता है तो अभी यह बंद है आज आम यहां पर नहीं जा सकते तो नेक्स टाइम जब भी मैं यहां आँगा यहां की वीडियो आपके लिए जरूर बनाओंगा तो चलो बाकी का किला देखते हैं यह किला 500 साल से भी ज्यादा पुराना है और कहा जाता है कि इसकी खोज महाभारत के टाइम पे पांडवों नहीं की थी और इस किले की काफी सारी चीजें मुगलकाल से भी जुड़ी हुई है यह अभी आया हैं के एकदम किनारे वाली साइड यह नीचे में रोड है इसके नीचे अभी जाड़ियों से दिखने रही और यह देखे इस तरफ यह पूरा किला इस तरफ यह नीचे और वहां से वहां से हम आये थे अभी यह देखे नीचे आप दिखाते हूं नीचे यह दिखे यह में रोड है नीचे और यह जिस पर हम अभी चल रहा है यह दिवार बनी हुई है और दिवार के उपर चल रहे हैं अभी यह सीदा उदर तक चलते हैं यह पूरी यह दिवार इदे के सामने से लोग आते हैं उस दिवार पे यह दिवार है पूरी बनी हुई और यह पार्क यहां से देखते हैं उधर जाना है तो कैसे जाएंगे यह बहुत पत्री दिवार इस पे जो हम चल रहे हैं यह बहुत पत्री दिवार है इसके उपर से हम जा रहे हैं बहुत एडविंचरिस सा है यह यह देखे इस दिवार से हम अभी आये थे वह लोग आ रहे हैं वहां से वहां से वह आ रहे हैं यह देखें कि यह अभी जाएंगे उदर उदर चलते हैं यह यहां से सीड़ियां जारी है नीचे फिर वहां से सीड़ियां उपर फिर दिवार पर चलके चलेंगे हम वह सामने और जाएंगे इस मस्जिद या मकबरा है जाके देखते हैं और इस में है चलते हैं यहां से सीड़ियों से नी यह बना हुआ यहां से उपर यह इस तरह पूरा जंगल जहां तक नजड़ जारी है जंगल है और वहां से हम अभी आए थे चलो चलते हैं पत्थरों वाला रास्ता अब देख रहे हैं वहां से आये थे हम उस दिवार पर चल चल के यहां से चड़ा थे उपर यहां से चलते हैं और आगे हैं यहां से भार का नजारा यह लोग जा रहे हैं उस दिवार में पहले चलते हैं उस मक्वरे में यह है किलाए कोहना मस्जिद यह जो आप सामने देख रहे हैं मस्जिद है यहां पर कुछ खास नहीं है एक हॉल टाइप का बिना हुए यह उपर का डिजाइन जैसे मस्जिद में होता है और यह इस तरह भी पार्क यह भी कितने अच्छी लग रही है यह सीनरी यह सेर मंडल है एक गुमबद की तरह बना हुए चार तरफ से अंदर से बंद है उस तरह पूरा पार्क है जहां तक नजर जारी है वहां तक पार्क है यह है हुमाई दर्वाजा यहां पर कैसे पहुंचना है बता देता हूं यहां पर चिडिया घर अगर आपने देखा चिडिया घर पर मैंने एक वीडियो बनाई है वीडियो भी आप जरूर देखें चिडिया घर और इसकी एंट्री एक ही गेट से होती अंदर में रोड से रिंग रोड पर पड़ता है अब परगती मैदान के पास तो परगती मैदान नियरेश मैट्रो स्टेशन है या मंडी हाउस मैट्रो स्टेशन और यहां पर बता हूं तो आप बच्चों को भी ला सकते हैं फैमिली को भी ला सकते हैं ऐसा कुछ नही ना सोर सरावा ना ट्राफिक का सोर और मैं अपना experience बता हूं तो मैं आज दूसरी बार आ रहा हूं पहली बार आया था एक बार आज से कम से कम 10 साल पहले तो उस टाइम भी ऐसी experience था अच्छा था उस टाइम में दोस्तों के साथ आया था पूरा group आया था और आप जब भी आय आप ज्यादा enjoy करेंगे तो यही था आज को सफर पुराना की लागा और मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में और प्लीज आप चैनल को subscribe कर दें और आपको वीडियो अच्छी लगे तो like करें, share करें और comment करें अपना experience बताएं मिलते हैं जल्दी अगली वीडियो में तब तब करें दें तब करें तादा